बेवी चार में देश शवरतियों बेवान की फिर तो यह भवान की तो दुश्मन बन जाएंगे कोई शरावी के सामने कोई महत्मा है तो शरावी ऐसे देखता है कि बोल भी देता है कि क्या महाराज यह अमेरिका है इसमें क्या यह पैंट शिर्ट पेना करो वो देखना ही नहीं चाहता महत्मा को, सादू को तो भगवान को कहा देखना चाहता है वो खुद ही भगवान बना हुआ है एक बोतल ढाल ली, खुद भगवान बन गया ऐसे किसी ने पैसा एकटा कर लिया, खुद भगवान बन गया यह बन जाना चाहता है और नाजाने क्या-क्या बंजाना चाहता है तो फिर यह पाप करता है महाशनो महापाक्मा विद्धि एनम भीए बहरिनम तो एक काम संसार को भोगने की इंद्रियत तर्प्ति करने की जो इच्छाय है अभिलाशाय है यही सारा पाप करवाती है और यह कभी तरप्त तो होती नहीं चाहे महाशन एतरप्त रहने वाली महापाप्मा और महान पाप भी करवा लेती है विद्धि एनम इह वैरिनम इस विश्य में है अर्जुन तो इस काम काम को ही मुख्य समझ भोग विलाशों को ही मुख्य समझ संसार को भोगनी की प्रवर्ति भोगतारम ये गित अफसाम सर्वलोक महेश्वरम ये अनंत ब्रम्मानों के भोगता एक मात्र स्री कृष्ण है भगवान कह रहे हैं भोगतारम ये गित अफसाम सर्वलोक महेश्वरम सुर्दम सरो भूता नाम ग्यात्वा माम शांति मृच्छति नहीं हम भगवान की शरण में रह करके भगवान के चरणों में रह करके हम सभी प्रकार आनंदित हो सकते हैं भगवान से अलग हो करके तो हम संसार के भोगों में काम वासनाओं में उतरेंगे फिर काम क्रोद मद मोह नात नरक के पंथ फिर ये नरक में ले जाने वाले इसे दोते हैं जितने भोग विलाशन इसलिए भगवान स्रीकर्शन कहते हैं एसाम तवन्त गतम पापम जना नाम पूर्ण कर्म नाम पायस एक्टिविटीज करते करते पूर्ण धर्म करते करते दया धर्म करते करते निश्काम कर्म करते करते परोपकार करते करते जिनके पाप नश्ट होए हैं पूरी तरह से पापों का फलाना बंद हो गया है ऐसे व्यक्ति मेरी शरण में आते हैं और मुझे ऐसे ही व्यक्ति द्वंदों से मुक्तों पाते हैं इच्छा द्वेस जैसे द्वंद से मुक्तों पाते हैं उनके इर्दे में इच्छा की जगे मेरी सेवा और द्वेश की जगा मेरा प्रेम उनके इर्दे में भर जाता है आई पापों का फलाता बंदो गया है यनी पाप पूर्णटा जल गए है ऐसे ही विएटि द्वंद से परे होते हैं ते द्वंद में निर्मुकता और ये द्वंद इच्छा दुष से जो परे हो गए है बजन्ति माम द्रडवरत आ तो फिर व्यक्ति मुझे द्रडवरत द्रडशंकल्प ले करके कि बहुत हो गया है बार बार ये संसार का बोग की आए इस बार नहीं करूना बहुत जनम बिच्ड़े थे माधो ये जनम तुमारे लेखे बहुत जनम बिच्ड़े थे माधो हे माधो बहुत जन्मों से हम आपसे दूर रहें आपको भूल गए इस संसार में पाप को अपना लिया बिसे भोगों को अपना लिया बैमनुश्यता को धारन कर लिया अभी इस जनम में हम आपकी शर्ण मा आना चाहते हैं ऐसा व्यक्ति मेरी शर्ण लेता है और द्रव बृत लेकर के मेरा भजन करता है मुझे पानी की मेरे धाम में आने की कोशिश करता है इस संसार के जनम मरन जराव्यादी से छूटने के लिए प्रियत्न करता है और छूट जाता है ते दुन्दमों हो निर्मुता में भरी सेवा और मेरा प्रियम समाईत हो जाते हैं ऐसा एकति मुझे प्राप्त करता है जो द्रवृत लेकर के मेरा भजन करता है यह भगवान कह रहे हैं एसाम त्वंत गतं पापं जनानाम पुर्ण कर्मनाम ते द्वंदमों निर्मुकता भजन ते माम ध्रडवरता ऐसे लोग मेरा भजन करते हैं जरामरमोक्षाय मामासृत्यतंतिये ते ब्रम्तब्विदोहु कृच्णम अध्यात्मं कर्मुचाखिलं तुर्व भगवानी कहां कि ऐसे व्यक्ति मेरे आश्रम में रह करके मेरी शर्ण में रह करके जनम जरामरमोक्षाय मामासृत्यतंतिये जरायनी बुड़ापा मरण यानी मृत्यों इनसे मुक्त होने के लिए मेरे आश्रम में आते हैं मेरी शर्ण में आते हैं और यतनती प्रियत्न करते हैं मुझे प्रसंद करने का मुझे रहाने के लिए मेरी सेवा करके मुझे पुष्प अरपन करके मेरा भजन करके मेरा कीरतन करके मेरा नाम का जब करके नाचते हैं मेरे मंदिरों की मूर्तियों के सामनी मेरा ने गुम्रू बांद लिये थे भगवान को रिजाने के लिए गुम्रू खरीद लिये थे चित्त औरगण उदैपुर के बाजार में से बांद लिये पावव में नाचते थी राजकुमारी थी पत्रानी थी चित्तावडगण की राजकुमारी थी उदैपुर की पत्रानी थी पाव में गुम्रू बांद लिये थे वो श्री कृष्ण को रिजाने के लिए नास्ती थी गाती थी नास्ती थी पागलों की तरह रोती थी जैसे सब लुट गया सब छुट गया कब मिलेंगी मुझे मेरे माधव मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरो तो पति सोई छान दई कुलकी कानी कहा करेगो कोई संतन ढिंग बैट बैट लोक लाज खोई अस्वन जल सीच सीच भक्ती बेल वोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई दासी मीरा लाल गिर्धर तारोग होई अब तो प्रभु मुझे अपना लो अपनी दुलन की तरह आजाओ वर्दो मेरी मांग में सिंदूर मीरा बाई ने बांद ली थे गुंगरू तग गुंगरू बांद मीरा नाची रे लोग कहें मीरा भईर बावरी सास कहे कुल नासी रे पग घुंगरू बांद मीरा नाची रे बिश का प्याला राणा ने भेजा पी गई मीरा हासी रे भवान के प्रेम में जो पागल होते हैं उनके लिए बिस क्या करेगा, समाज का अपमान क्या करेगा, उनको मान सम्मान की परवा नहीं रहती, बिस पान भी कर जाते ही, कौन संत है जिसने संसार का बिस पान नहीं किया, संसार में उनके उपर पत्थर पैंके, उनको जहर दिया, उनको मारा, कतल किया, फासी दी, जीसस को फासी, मंसूर के हाथ पाउं काटे, फासी पलटका दिया, सुक्रात को जहर पिला दिया, मीरा को जहर पिला दिया, बुद्ध भगवान को मारने की चेश्टा की, गुरुनानाद देव जी के उपर भी चट्टान खिसका दी मारने के लिए, उन्होंने अपनी एक उंगली के इशारे से वो चट्टान को रोका, शक्तिवान थे, शक्तिवान है, क्योंकि भगवान के ही, जो स्वरूप है, वो शक्तिवान है, जो पवित्र, परम पवित्र है, वो शक्तिवान है, पवित्रता में शक्ति होती है, जरा अमरन मूख शाय तो इस जहर सब को पीना पड़ता है और संसार के पास है क्या जहर ही तो है जिसके पास जो होगा वो ही तो पिलाएगा अमरित तो मिलता है महापुर्शों के पास शुद्ध भक्तों के पास संसार के पास कहा मिलेगा संसार के पास मिलेंगी बीडी सिग्रेट शराब गांजा भान तंबा तंबा कुण मांस मटन बीफ बलड जिवा ताश के पत्ते और चम्रे का व्यापाहर यह सब जहर है तो संसार देगा क्या इच्छा द्रेस वो अपने को राजा गोसित करने के लिए बड़ा गोसित करने के लिए वो भगवान के भी सामने तल्वार लेके आ जाएगा रावन राम के सामने आ गया इरणा कश्यको भी आ गया भगवान को तल्वार लेकर के खड़क लेली आत्मी खड़क निकाल ली जैसे इनर सिंग भगवान प्रगट रुए लिए भगवान के आगे उसकी खड़क क्या करेगी लेक्स करेंगे क्या इस विचारे करेंगे क्या संसार वाले इनके पास जहरी तो है तो जहरी फिलाएंगे तो संतों को मारेंगे इगाली देंगे जूटे लांचन लगाएंगे काला मुह कर देंगे गदे पर निकाल देंगे बिठा गे संत अमरीत पिला ना चाहता है अमरीत इनको भ dönक Pr만 जैसे गदे को कोई घीए पिला है क्या करते हो दोट रहे ह। ऐसा ही हाल है तो फिर गदा दुलत्ती मारेगा नकारेगा अमरित पीने से लेकिन भगवान कहते हैं कि जो मेरे आश्रह में रह करके भगवान का आश्रह है यह भगवान की शर्ण भगवान की शर्ण तभी मानी गई है जब कोई व्यक्ति भगवान की किसी शुद्ध वक्त के चल्णों में जाके मात अटेके प्रणाम करे गुरू रूप से स्विकार करे तो भगवान की शर्ण मानी जाती है भगवान की शर्ण डाइरेक्ट नहीं मिलती शास्त्रों में मना किया है भगवान की किसी शुद्ध वक्त की शर मिलती है डायरेक्ट अपर्च नहीं होती है इसलिए भगवान स्वयम गुरू बनाने की सिक्षा देते हैं गुरू बनाएं कुष्ण बल्राम संदीप नी मुनी के आश्रम में गए शिक्षा लेने बेशक उन्होंने चौसर दिन में चौसर कलाएं प्राप्त करी उनके पास तो कलाओं का बंडार पहले से ही है उनको जरुत नहीं लिए शिक्षा देने के लिए समाज हुए चौसर दिन में चौसर कला कोई प्राप्त कर सकता है ये भी इशारा किया बगवान ने बगवान ने इस धरदाम पर जब थे प्रगट हुए तो सभी ऐसी लेलाएं की जो सभी नर और देवताओं से और दानवां से ब्रह्मा जी से सबसे एक-एक हाथ उपर थी उससे ज्या वो चाहें तो अज्जारों में उपर कर दें नहीं एक हाथ उपर समझाने के लिए कि मैं भी तुम जैसा ही हूँ लिए देखो मैं भी तो गुरू बना रहा है चाहे चौसट दिन के लिए ही सही चौसट कलाओं के लिए सही राम के भी गुरू थे गुरू बिन गति नहीं होती गुरू बिन ग्यान नहीं मिलता गुरू बिन एंकर कौन काटेगा तुम्हारा कोई कहता है स्रुडी के साहिबाबा मेरे गुरू जी है मैं गता हूं तुम अभी 40 वर्ष के हो स्रिड़ी के साहे बावा को 100 वर्ष से उपर हो गए वो तुम्हारे गुरु का पन गए इस भुलो महराज अन्य गुरू मान रखा है उनक a चलो ठीक गुरू मान रखा है तो गुरु एक पर भभत होता है बहँआनका तो उसकी पवित्र था तुम्हें भी तो तुम्हारे उपर रहे हो तुम कैसे उनके शिष्ट होगे शिष्ट का धर्म है कि वह बगवान की शरण में रहे अपने गुरु के इंस्ट्रिक्शन्स का पालन करें पवित्रता को अपनाए गंदगी को साफ करें धर्म को अपनाए अधर्म को नष्ट करें तो लोगों ने ऐसे धार ना कर रखिए कि हम तो मानते हैं स्रीडी के साहिवाब को बलता हम जलाराम बापू को मानते हैं तो जलाराम बापू तो अभी नहीं है कि तोगोल नहीं हम गुरू जगत गुरू श्रीकृषिन जगत गुरू महाराज उनकी चर्णों में हैं तो भी श्रीकृषिन भगवान ने गीता बोली है अपने शिषिक के लिए तो शिष्च बनो अर्जुन की तरह तो भगवान श्रीकृषिन के इंस्ट्रिक्शन्स का पालन करो उनके आदेशों का पालन करो उनकी शिक्षा को स्वीकार करो भगवान कह रहे हैं कि मेरे आश्रे में रहे करके जो जरा मरन से छुटकारा पाना चाहता है उसे मेरे आश्रे में रहना चाहिए मेरी शर्व में रहना चाहिए मेरी शर्व में रह करके मेरा बजन करना चाहिए मेरी सेवा करनी चाहिए मेरा कहा मानना चाहिए मुझसे प्रेम करना चाहिए मेरी चरणिस परस करनी चाहिए मेरी शर्व में रहना चाहिए मेरे पर डिपेंड रहना चाहिए जो कुछ मांगना है मुझसे मांगे कुछ निवेदन करना है मुझसे करे बार बार जनम बार बार मरन इससे मौक्ष प्राप्त करने के लिए छुटकारा पाने के लिए बगवान स्री कुर्ष्ण करें कि मेरी शर्ण में रहकर के यतन करना चाहिए मेरी शर्ण में रहकर के ये जरा और मरन से मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए यानि मेरे भजन करनी चाहिए मेरे सेवा करनी चाहिए मेरे नाम जिब करना चाहिए, मेरा केरतन करना चाहिए, ध्यान करना चाहिए को कि इस तन करना चाहिए नाचना चाहिए ये करवसी यदसना सी ये जूओ सी ददास ये तपश्यसी कौन ते तद कुछ समधर पणम अरे खुंती के नंदन अरजुन जो तू कुछ खाता है करता है देता है तपता है उसम मेरे लिए कर तेरी सारी दिंचरिया मेरे लिए होनी चाहिए मुझे पुरस्ण करने के लिए कर यद करोसी यद असनासी यद जोसी कुछ आउति देता है स्वाह मेरे मेरे लिए कर वासुदेव यग कर लोग देवताओं के मन तो चारण करते हैं आउतियां देते हैं इंदर देवाए इन्नमा स्वाह और फिर प्रार्तना करते हैं हमको महल दो गोड़ा दो नौकर दो रानी दो सुख दो सुविदा दो अपसराएं दो सारी अपसराओं के लेके बैठे हमें तो अपसरा दो इंदर है मन तुमारा इस शरीर में हमारा जो मन है यह इंदर है यह इंदर के ही चारों तरफ हजार नगन अपसराएं खड़ी होती है विचारों में ही सही सपनों में ही सही यह मन में ही सारा संसार समाहित है समाया है यह मनी भोकता बनना चाहता है मनी इच्छा करता है मनी ध्यस करता है मनी एक मनुष्याडा करम बंध मोक्षय यह मनी ही तो है मनुष्यों के अंदर जिससे मनुष्य सब्द बनाएं यह मन ही तो है जो बंदन का कारण है यह चाहे तो जेल में ले जाए बेड़ें में डाल दे यह चाहे तो नरक में ले जाए यह चाहे तो अपसराओं से मिला दे ख्वाबों में ही सही हकीकत में मिला दे और यह चाहे तो परमीश्वर से मिला दे यह मोक्ष्या कारण भी बन जाता है मन मन यह मनुश्या नाम कर्म बंद मोक्ष्या यह कर्मों के बंदन में डालता है तो मन से सावदान रहना मन की गती समझना कि यह कहा कौन सी चाल चल रहा है किस मार्क पर जा रहा है तो वगवान सरी कृष्ण कहते हैं कि यह मन संसार में भटकेगा तुमारे बश में नहीं होगा जब तक तुम मेरी शर्ण में इसको नहीं लगा दोगे मेरे चर्णों में इसको नहीं लगा दोगे मेरे सेवा में इसको नहीं लगा दोगे मेरे नाम जप्र में इसको नहीं लगा दोगे मेरे कीर्टन में इसको नहीं लगा दोगे जब तक ये मेरे लिए नाचेगा नहीं ये तुमारे बस में नहीं होगा तो इसको मेरी सेवाँ में लगा दो यह अपने आप्शान बसमें हो जागा और तुम्हारा मित्र बन जागा तुम्हारा कल्याण चाहने वाला बन जागा यह मान जरा मरण मोक्षा है तब तुम ये जरा बुढ़ापा और मरण यानी मृत्यू से छुटकारा प्रात कर सकते हो और कोई मार्ण नहीं बतलाया भगवान ने होता कोई मार्ण यह बोलते नहीं बोला जरा मरण मोक्षा है मामा सुथ्तियतंति यह जो मेरी शवन में रह करके एक जनम मरण से छुटकारा पाने का प्रियत्म करते हैं ते ब्रह्म तद्विदू वो ही ब्रह्म को पहचानते हैं ब्रह्म क्या है भगवान क्या है परमात्मा क्या है आत्मा क्या है ते ब्रह्म तद्विदू परम ब्रह्म क्या है ते ब्रह्म तद्विदू कृच्छनम अध्यात्मम कर्म चयक्लम और वो ही जानते हैं मुझ परमिश्वर को, मेरी आत्मा को, मेरी सुप्रीम सौल को, मुझ सुप्रीम ब्राह्मन को, परम ब्राह्मन को, परम आत्मा को ते ब्राह्मत अद्विदु कृत्सनम अध्यात्मम वो ही जानते हैं आत्मा के विसे में, वो ही जानते हैं कर्म के ख्षेत्र को, कर्म फिल्ड को, वो ही जानते हैं अध्यात्म क्षेत्र को, आत्मा के फिल्ड को, चाखिलम और पूर्ण जो इस्तार है भगवान का उसके बिसे में उनको ही जानकारी है जो मेरी शर्ण में रहके जरामरण से मुक्त होने का प्रियास करते हैं यानि मेरी भक्ति करते हैं जरामरण मोक्षायो मामा सुर्टियत अंतिये ते ब्रह्मत अद्विदु कृस्नम अध्यात्मं कर्म चाकिलं अध्यात्म क्या है आपकी आत्मा यह अध्यात्म है यहाँ पर अध्यात्म आपना को कहा है जो इटर्नल है full of bliss है आनन्द मई है हमेशा के लिए अग्वे जो है आत्मा आत्मा अजर अमर अविनाशी है आनन्द मई है ग्यान मई है आप सब हे आत्म देव आप सूरिय के समान तेजस्वी है लेकिन ये छे शक्तरों ने छे विकारों ने और बारे खजानों ने घेर करके ये घेर करके बैठ गए आपको आपके उपर बादल की तरह चागए काली बादल मन रहा गए अब ये सूरिय तो लुपत हो गया दिखाई नहीं पड़ता और दिखाई पड़ते हैं काले बादल दिखाई पड़ते हैं ये शरीर कि मैं ये शरीर हूँ मैं ताकतवर हूँ मैं रूपवान हूँ मेरे शरीर हैं मेरे बच्चे हैं मेरे पत्नी हैं मेरे परिवारजन हैं मेरे रिष्टेदार हैं मेरे वोट देने वाले समर्थक हैं ये शरीर दिखाई देते हैं अश्टा वक्र महाराज ने जनक रिशी को फटका रहा था जनक रिशी बड़े-बड़े बिद्वानों से ब्राह्मनों से सत्संग करवा रहे थे अपनी महल में तर्व की तर्व शास्त्रार्थ चल रहा था बिद्वानों जो स्कॉलर्स हैं जिनको जो किताबी कीड़े हैं जिनको शास्त्र का तोता रटन्त का ज्यान है अनुभव नहीं जब यह सत्संग में अश्टावक्र पदारे ते सारे विद्वान ब्रहमन हस पड़े पंडित पंडित जिनको पंडित कोई जिनोंने धन समझाय है रहस पड़े अश्टावक्र जी को देख करके अश्टावक्र उनका नाम ही अश्टावक्र है उनका शरीर आठ जगे से टेड़ा मेड़ा था उनके पीछे भी शाप लग गया उनकी पुताजी का उनके पुताजी ब्रहमन थे करम कांडि ब्रहमन जोतिस विद्ध्यावाले शनी नवग रह के जाप करवानी वाले कर्म कांडी ब्राम अश्टावक्र जब पेट में थे मां के पेट में सात्वे मैंने में जब बच्चा पहुंसता है तो कोई सिक्षा देने की पध्यति चली आई है आज भी है कल भी थी जैसे नारद मुनी ने भक्त प्रलाज जब गर्व में थे कयादु माता के तब नारद मुनी ने उपदेश किये थे कयादु को और वो सारे उपदेश बालक भक्त ने सुन लिये थे आध्यात्म ग्यान बगवत कताएं ठीक वैसे ही ब्रामन कहते हैं पिता अश्टावक्र तो बालक है नाम तो ये उनके शरीर में आठ जगे से टेड़े मेड़े हैं इसलिए नाम अश्टावक्र पड़ गया उनके पिता जी नहीं शाब दे दिया कि तो अश्टावक्र नाम से जाना जाएगा तेरे शरीर में आठ जगे से बांख होंगी टेड़ा मेड़ा होगा तो म तेरे एग में बात नहीं सुनता पिता जी वेचारे मेहनत करते थे बच्छे को तैयार करते थे कि करमकांड द्वान बने तो शिक्षा देते थे करमकांड की लहीं बालक बड़े चातन्य थे कि इन्होंने सोचा कि जो पिताजी जो शिक्षा मुझे दे रहे हैं इस शिक्षाते सो संसार में आदमी फसता है यह तो सब वहीं इंद्र-चंद्र को मनाने वाली विद्या हैं बोग विलाशों को चाहने वाली विद्या है यह तो करमकांड कहिए कि तो अभिद्या है यह तो संसारों पसाती है